दोस्तों, अगर आप भी इस साल गोरखपुर विश्वविद्यालय में एंट्रेंस एग्ज़ाम दे चुके हैं और ये जानना चाहते हैं कि इस साल एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाला है, तो बेसिकली हम इस वीडियो में लगभग सभी कोर्स के एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करेंगे। और दोस्तों, आपको हम बताना चाहेंगे कि ये जो हमने एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपके लिए तैयार किया है, इसके लिए हमने पिछले कई साल के कट ऑफ को एनालिसिस किया है और उसी के बेस पर ही ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ हमने बनाया है। तो अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं ये जानने में कि इस साल एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकता है, तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो अब आइए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं कि इस साल एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अंडर ग्रेजुएट कोर्स, यानी कि स्नातक स्तर के जो भी कोर्स हैं उसके लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होने वाला है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं बीएससी मैथमेटिक्स कोर्स की। तो इस साल जो कट ऑफ रहने वाला है बीएससी मैथमेटिक्स कोर्स के लिए वो रहेगा 95। तो अगर आपने भी इस साल गोरखपुर विश्वविद्यालय में बीएससी मैथमेटिक्स कोर्स के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है और आपका 95 के आसपास मार्क्स आ रहे हैं एंट्रेंस एग्ज़ाम में, तो आपको इस साल एडमिशन मिल जाएगा और कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। अब अगले कोर्स की बात करते हैं जो कि है बैचलर ऑफ आर्ट्स यानी कि बीए। तो बीए के कोर्स के लिए जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ इस साल है वो है 98। अगर आपका अंठानवे या फिर इससे ज़्यादा नंबर आ रहा है तो आपको बेशक यूनिवर्सिटी कैंपस में एडमिशन मिल जाएगा। इसी तरीके से बैचलर ऑफ साइंस यानी कि बीएससी बायोलॉजी के कोर्स की बात करें तो इस साल जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहने वाला है वो है 100, यानी कि 100 या फिर उससे ज़्यादा इस साल अगर आपका एंट्रेंस एग्जाम में नंबर आ रहा है तो आपको बेशक एडमिशन मिल सकता है। इसी तरीके से बीकॉम के कोर्स के लिए जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहने वाला है वो रहेगा 115। बीएससी एग्रीकल्चर कोर्स की बात करें तो 120 या फिर उससे ज़्यादा नंबर प्राप्त करने वाले लोगों को बड़े ही आसानी से एडमिशन मिल सकता है। बीटेक के कोर्स की बात करें तो यदि आपका 112 या फिर उससे ज़्यादा नंबर आ रहा है तो बहुत ही ज़्यादा चांस है कि आपको एडमिशन मिल जाएगा। और इसी तरीके से अगर बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि बीबीए के कोर्स की बात करें तो कम से कम अगर आपका 115 नंबर आ रहा है तो आपको एडमिशन बड़े ही आसानी से मिल सकता है। अब अपने लिस्ट का जो अगला कोर्स है वो है बीएससी एमएलटी यानी कि मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी का जो कोर्स है। आपको बताना चाहेंगे इसका जो कोर्स है ये कैंपस में नहीं कराया जाता, इसलिए इसका जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो मैं आपको इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ। अगला कोर्स एलएलबी यानी कि बैचलर ऑफ लॉ, इसमें अगर आपको एडमिशन चाहिए तो आई थिंक 120 या फिर उससे ज़्यादा नंबर आता है तो आपको बड़े ही आसानी से एडमिशन मिल सकता है। Bachelor of arts in journalism and mass communication की बात करें तो यदि आपका एंट्रेंस एग्जाम में 90 या फिर उससे ज़्यादा मार्क्स आता है तो आपको भी बड़े ही आसानी से एडमिशन मिल सकता है। इसी तरीके से बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी यानी कि बीपीटी की बात करें तो 92 मार्क्स आता है तो आपको बड़े ही आसानी से एडमिशन मिल जाएगा। अगर बात करें बीकॉम बैंकिंग एंड इंश्योरेंस की तो इसका जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहने वाला है वो रहेगा 102।
इसी तरीके से बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन यानी कि बीसीए कोर्स की अगर बात करें तो इसके लिए जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकता है वो रहेगा 122। अगर बीए एलएलबी जो कि पाँच साल का कोर्स होता है, इसके एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करें तो 115 नंबर अगर आपका एंट्रेंस एग्जाम में आता है तो आपको बड़े ही आसानी से एडमिशन मिल सकता है। यदि होम साइंस की बात करें यानी कि बीएससी होम साइंस की, तो एंट्रेंस एग्जाम में 90 या फिर उससे ज़्यादा नंबर लाते हैं तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी एडमिशन लेने में। तो दोस्तों ये रही अंडर ग्रेजुएट कोर्स के लिए जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहने वाला है इस साल यानी कि 2023-24 के लिए, उसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया। अब चलिए डिस्कस कर लेते हैं expected cut off for PG course यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स के लिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मास्टर ऑफ आर्ट्स यानी कि एमए इंग्लिश के कोर्स की। तो इस साल जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहने वाला है वो रहेगा 92 marks. Master of science यानी कि एमएससी फिजिक्स की बात करें तो 88 मार्क्स रहेगा। मास्टर ऑफ साइंस केमिस्ट्री की बात करें तो इसका भी अंठानवे नंबर यदि आपका एंट्रेंस एग्जाम में आता है तो आपको बड़े ही आसानी से एडमिशन मिल सकता है। एमए हिस्ट्री की बात करें तो 108 या फिर उससे ज़्यादा नंबर लाते हैं तो आपको एडमिशन लेने में कोई दिक्कत नहीं होगी। इसी तरीके से मास्टर ऑफ आर्ट्स यानी कि एमए सोशियोलॉजी की बात करें तो 112 या फिर उससे ज़्यादा नंबर लाते हैं तो आपको भी बड़े आसानी से एडमिशन मिल सकता है। मास्टर ऑफ साइंस यानी कि एमएससी बॉटनी की बात करें तो 98 जो नंबर है ये है expected cut off. Master of science zoology यानी कि एमएससी जूलॉजी की बात करें तो इस साल जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहने वाला है वो रहने वाला है 120। मास्टर ऑफ आर्ट्स हिंदी की बात करें यानी कि एमए हिंदी की, तो इस साल जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहेगा वो लगभग 86 रहेगा। मास्टर ऑफ कॉमर्स यानी कि एम कॉम की बात करें तो लगभग 125 नंबर यदि आपका एंट्रेंस एग्जाम में आता है तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा एडमिशन लेने में। Master of arts political science की बात करें तो इसके लिए जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहेगा वो 118। एल एल एम कोर्स की बात करें तो 102 नंबर। इसी तरीके से master of science home science यानी कि एमएससी होम साइंस का जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहने वाला है 82 मार्क्स। इसी तरीके से मास्टर ऑफ आर्ट्स साइकोलॉजी की बात करें तो 96 marks. Master of arts economics की बात करें तो 90 marks. Master of science environmental science की यानी कि एमएससी एनवायरमेंटल साइंस में अगर एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करें तो वो रहेगा 90 मार्क्स। अब आगे बढ़ते हैं master of science biotechnology course की बात करें तो इस बार अगर आप एंट्रेंस एग्जाम में 96 या फिर इससे ज़्यादा नंबर लाते हैं तो बहुत ही आसानी से आपको एडमिशन मिल सकता है। Master of arts visual arts की बात करें तो 80 प्लस। इसी तरीके से एमबीए के कोर्स के लिए अगर बात करें तो एमबीए के कोर्स में जो कंपटीशन है बहुत ही ज़्यादा रहता है, तो कम से कम अगर आपका 125 मार्क्स आता है तो आपको भी बड़े ही आसानी से एडमिशन मिल सकता है।
एम ए एंशिएंट हिस्ट्री की बात करें तो इसके लिए जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहने वाला है लगभग 130 मार्क्स रहेगा। एमएससी माइक्रोबायोलॉजी की बात करें तो 94 प्लस। इसी तरीके से मास्टर ऑफ आर्ट्स यानी कि एमए एजुकेशन की बात करें तो 105 नंबर रहेगा। Master of arts political science की बात करें तो 118 number. Master of arts geography की बात करें तो 105 नंबर। इसी तरीके से आप देख सकते हैं master of science computer science यानी कि एमएससी कंप्यूटर साइंस में बहुत ही तगड़ा कंपटीशन होता है, इसलिए यहाँ पर आपको कम से कम 122 नंबर कट ऑफ देखने को मिल सकता है। इसी तरीके से एमएससी एग्रीकल्चर की बात करें तो इसमें 92 मार्क्स आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखने को मिल सकता है। मास्टर ऑफ आर्ट्स या फिर मास्टर ऑफ साइंस स्टैटिस्टिक्स की बात करें यानी कि एमए या फिर एमएससी स्टैटिस्टिक्स सब्जेक्ट से फॉर्म अप्लाई किए हैं या फिर एंट्रेंस एग्जाम दिए हैं तो मुझे लगता है सभी लोगों को एडमिशन के लिए बुलाया जा सकता है। अगर एमए या फिर एमएससी मैथमेटिक्स कोर्स की बात करें तो जो कट ऑफ आपको देखने को मिलेगा 102 या फिर इससे ज़्यादा नंबर प्राप्त करने वाले स्टूडेंट को बहुत ही आसानी से एडमिशन मिल सकता है। बात करें अगले कोर्स की जो कि है master of arts in journalism and mass communication की, तो अंठानवे या फिर इससे ज़्यादा नंबर आता है तो बहुत ही आसानी से एडमिशन मिल सकता है। वहीं अगर बात करें एमए इन फिजिकल एजुकेशन की तो 80 नंबर पाने वाले स्टूडेंट को एडमिशन बड़े ही आसानी से मिल सकता है। अगर बात करें एमए उर्दू के कोर्स की तो यहाँ पर एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपको 82 मार्क्स देखने को मिल सकता है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं हमने इस वीडियो में लगभग UG और PG लेवल के सभी कोर्स का जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है आप सभी को बता दिया है और आई थिंक आप सभी को बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। और दोस्तों अगर हमने किसी भी कोर्स के लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ को वीडियो में इंक्लूड नहीं किया है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम आपको वहां पर रिप्लाई कर देंगे। तो दोस्तों इसी तरह के और भी एजुकेशनल वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।